हेलो एब्रीवन तो कैसे है आप सभी तो तेखे आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे जो सोल के अभी एड़ीशन हो रहे है दोज़ा 24 सेशन के लिए तो क्या सोल में एड़ीशन लेने के क्या फाइदे है क्या नुकसान है आज हम इस चीज के बारे में बात करेंगे क्या सही में सोल के अंदर एड़ीशन लेने का कोई वेनिफिट आपको मिलेगा क्या क्या चीज रहती है एस वन में सारा कुछ आज हम डिसकस हरेंगे मुझे लगता है आज तक पूरे यूटूब पे पहली वीडियो होगी जिसमें म तो पिछले कुछ सालों से जो सोल के अंदर चीज हो में बदलाव आया है चेंजिस आया है क्या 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 में डिसएडवांटेज देखने को मिली वह साही चीजे में डिसकस करने तो मेरा नाम है विबेक और आप देख रहें कॉलेज अपडेट जहां पे हम आपको टैंटम सारी अपडेट प्रोवाइड करवाते हैं दिल्ली विस्विद्जाले से जोगी है तो आज हम ऐसे कॉलेट की बात कर रहे हैं जिसको स्कूल ऑपर लर्निंग यानि एसोल बोला जाता है और मैं यह कहूंगा कि ग्रेजोशन का सपना हर स्टूडेंट का होता है और वह सपना दिल्ली विस्विद्जाले से होता है कि मैं दिल्ली विस्विद्जाले से ग्रेजोशन करूँ मैं दिल्ली विस्विद्जाले की डेगरी लेकर ग्रेजोशन करके नेगरूँ तो हो क्या रहा था कि अभी पहले मैरिट बेस एडवीशन होता है तो मोस्ली ऐसे पॉसिबल नहीं कि यहां पे सीड्स जो है रेगुलर में काफी लिमिटेड है और एड़ीसर लेने वाले लाख हो है तो ऐसी कंडिशन में स्कूल उपर लर्निंग उन बच्चों को मौगा देता है जो बच्चे डिल्ली विस्विध्याले से स्टेडी करना चाहते डिल्ली वि सबसे ज़्यादा इसी विए से पेमस था किसके पेपर थे वह साल में एक वाल बगवा करते थे बट एसे चेंजिस आए बदलाब ही विकास है मैं तो बदलाब नहीं होगा तो तर हम का आगे कैसे बढ़ेगे तो एसे में चेंजिस आए निया माय यूरीसी के निया माय तो इसके अंदर सैमिस्टर जो मोड है वो लागू पिया गया अब जो अब एक्जाम है वो सैमिस्टर वाइस होते है और दैन उसके आद दोजार बाईस में एनपी इसके अंदर लागू कर दिया गया और आप इसके नियू एडूकेशन पॉलिसी भी आपको देखने को मिलती ह अब बात कर लेते हैं कि सर हम एडूकेशन तो ले रहे हैं क्या हमें इससे को नुकसान तो नहीं है क्या वेनिफिट है वो भी बता दिए जो रियाल्टी होती है हर कॉलेज की वह जानना काफी जरूरी होती है और जहां बात करें ग्रेवसन की क्योंकि यहां ग्रेवसन में लगता है mostly student competitive exam की भी तैयारी कर रहे होंगे mostly student एसों में जो graduate होने का किसी बड़े college में जाने का सबना देख रहे होंगे तो कहिने कि यह चीज़े काफी जलूरी होती है अब बात कर लेते हैं अगर आपके gradation की अगर आप एसोर से gradation करते हो उसके फाइदे क्या है पहले फाइदे की बात कर लेते हैं पर नुपसान की बात करते हैं पहला फाइदा तो यह है जो मैंने भी बताया दिल्ली बिस्विध्याले की degree जो कि दिल्ली बिस्विध्याले हुआ है और आप किसी सेगंड मंदे को बोलते हो कि आयम ग्रेजुट को यूनिवर्सिटी ऑफ देली तो कहिना कहीं उस सुनने का आप यह सकता है यह ब्रैंड का नेम का फरक पड़ता है और इतना बड़ा कॉलेज एक रिस्पेक्टिव कॉलेज जिसके अंदर कहिना कहीं इत क्लासिस लेने की बात देता नहीं होती है जैसे अगर मैं कहूं कि मैं तो जॉब करता हूं पर मुझे करनी है सर मैं कॉम्पेटिटिव एक्जाम की तयारी कर रहा हूं मैं UPSC कर रहा हूं पर क्या मैं अपनी ग्रेशन साथ में कर सकता है तो चीज आपको प्रोवाइड करवा रहा है कि आप पढ़ते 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 अपना गैशन भी कीजिए CACS जो भी एक्जाम आप दे रहों उनकी आप तयारी कर सकते हैं एक साथ दो फाइदे आपको देखने को मिलते हैं सबसे बड़ा बेनिफिट आपको दूसा मिलता है तीसा बेनिफिट की बात की जाए इसके अंदर कोई भी एक्जाम या मैरिट बेस कोई सिस्टम इसके अंदर लागू फिलाल नहीं है अंदर अदर के अंदर में बात कर रहों हैं अभी यानि कि अंदर सबसे बड़े कौर्सिस है आपकी अगडर किमिल एक निजये रहें कि आपको कोई भी एंटेंस बगेरा आपको देने की दिक्कत इसमें नहीं होती तो यह सबसे बड़ा बेनिफिट मुझे लगता है इसके अंदर है लेकि यह जो भी मैं बेनिफिट बता रहा हूं मेरे जो पिरसले साल के सबसे बड़ी इसके अंदर आपको देखने को मिलती है एक और क्या बड़ी चीज है एक और बड़ी चीज यह है कि आपको बता रहता हूं अभी कुछ कोर्सिस के आए है तो मैं कहुंगा कि मैंने मोस्ली बच्चे उसमें देखे जो फर्च डिवीजन से पास हुए मतलब फर्च डिवीजन अपने आप में एक माहिने रखता है कि आप साथ परसेंट से ज्यादा नंबर से पास होगे अब आ मतलब कि इंप्रूमेंट से अच्छा ही है कि आपकी डिवीजन का भी अच्छी बन लिए तो यह चीज सबसे बढ़िया इसके अंदर दूसी चीज में रहेगी कि दिल्ली बिस्विध्याले का इसमें आपको पूरा सपोर्ट मिलता है मतलब कि आप से कर रहे हो तो ऐसा नही इसमें दिली उस्ताली से करें जिम्मेदार है कोई चीज आपके रहती है वह इसके अंदर आपको मिलती है इसके लाब बात कीजा इस कोश सालों से स्कॉलरी करके एक फ्स गीम चला रहा है पिछले साल भी निकारी इच्छोन को जो मिला मुझी लगता है फेस बन हो चुका ह के लिए भी जल्दी नॉटिकेशन आने की पूरी मुझे तो यानि एसे बच्चों को भी मौगा दे रहा है इस्कीम चला के जिन बच्चों ने भी फीस काफी मेहनगी थी क्यों थी क्यों की बड़ी है सिंपल सी बात है एसोल की फीस मेहनगी हुए मैं चीज को बोलता हूं डवल हो गई एक तरीके से ठीक है डवल टीवल आप कह सकते हो बट एसोल ने उन बच्चों का भी खयाल रखा है जो बच्चे फीस अफॉर्ड नहीं कर सकते हैं तो उनको FSS स्कीम के तायर उनकी जो फीस ह सबसे बड़ा मुझे लगता है इसके अंदर आपको देखने को मिलता है दूसी चीज इसके अंदर जो 90% प्रोसेस है वो पूरा ऑनलाइन है मतलब मार्च सीट आपको ऑनलाइन मिलेगी प्रोविजन आपका ऑनलाइन है एडविशन आपका घर बैटे-बैटे हो जाता है मत तब कुल मिलागे बात ही है कि आप रिमोडली इसके अंदर कुछ भी कर सकतो घर बैटे-बैटे इसके अंदर आपको मिलती है जादा तर आपको बिजिट नहीं करना पड़ता कुछ केसिस में आपको जाना पड़ सकता है देखिए कॉलेज है जाने में कोई बुराई है नह आपको मिलती है आप घर बैटे-बैटे इसके अंदर असेस्मेंट दे सकते हो जो कि आज के टाइम पर डिजीटल इंडिया उसके लिए काभी बड़ी चीज है कि स्टूडेंट घर बैटे-बैटे मुबाइल फोन से चीज देखिए अब आप इसके तो बैनिफिट भी है अब बैनिफिट आपको बता दे रहा हूं जो कि मैं बता रहा हूं आपको यह चीज आपको देखने को मिलती है इसके लागए इंटर माइग्रेशन की सुभी दा आपको एसोल के अंदर मिलती है मान लीजिए आप एसोल से किसी अधर कॉलेज में जाना चाहते हो बड़ जो सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो बैनिफिट तो मैं काऊंगा बैनिफिट तो बैनिफिट काफी है एनिपीज के लागू हो गया है इसके तीन साल और चार साल का आपको देखने को मिलेगा इस वार जुद्ने भी एडविशन लेरे दोबाद च्वावीस में तीन साल का कर लो और इसके अलावब प्लेस्मेंट की सुविधा भी आपको दे रहा है मैं तो कहुंगा कि अभी इंटनसीब निकली थी आप उसका रेडल्ट भी खैल नहीं आया है बट इंटनसीब निकली और प्लेस्मेंट भी निकलती रहती है बीच-बीच में मोशली गल्स के देखने को मिलता है तो यह तो बेनिफिट की बात हो गई और नहीं बाद डिग्री इसकी डिग्री पूरी तरीके से बैलिट है जितनी रेगुलर वालों की डिग्री वह नहीं आई स्विल वालों की दोरों में कोई कंब्यान नहीं है क्योंकि एक अधिकारी हो दोनों पे सा देखिए फाइदा तो होता है अब कोई भी मैडिसीन अगर आ रही है तो मैडिसीन की जो एफिसेंसी होती है 70-80% होती है क्यों फाइदा आपको करेगी बट 20% खामिया तो जरूर होगी साइड इफेक्ट होंगे इसी तरीके से एसोईल के भी बेनिफिट तो मैंने बता दि मैं इगनू को भी ले लेता हूं इगनू हो सबसे बड़ी दो बड़े कॉलेजिस है यूनिसरेटी है जहां भी बच्चे लागों की तादाद में अड्विसन लेते हैं तो ओपन कॉलेज जो की क्रॉस्परेंडिस के तहरत आप आप एसोल से करते हो नुकसान क्या होता है न कराने का काम दिल्ली भी स्विध्याले का है बड़ होता क्या है कि एसोल के बच्चों की संक्या काफी ज्यादा है तो कभी कवार कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स कुछ ग्लिचिस उनकी बैफ साइड पे उनके रिजल्ट वाले पोर्टल पे हमें देखने को मिल सकती इसमें नहीं है अब देखिए अब ओपन कॉलेज में आयो इस ठीट को आपको एग्री करना पड़े आप यह कहों कि पूरी रेगुलर वाली फैसलिटी मिले वह आपको नहीं मिलेगी ठीक है अब एसोल के इंदर क्या-क्या डिस एडवांटेज को नहीं देता देखिए पैरी अब है इसके अंदर जो कोर्सी की संक्या लिमिटेड यह है कि इसके अंदर जो कोर्सी सब्सक्राइब ने चुने हैं मतलब अब ही अगर मैं सारे कोर्सी जोड़ बन रगया जोड़कि तो नौशन दस आपको देखने को बिल जाएगे बढ़ मान लीजिए मुझे बीस सी कर सकता हूं कि इसको तो मुझे उनी 10 दस सल में से मुझे लेना पड़े चाहता हूं इसके नुह उन्ट चाहता हूं लेसं को कॉया कॉर्स की संघ्या कम है यह चीछ आपको मानना पड़ेगा अप पहले शूल के इंट पांच कोर्सित हुआ कर दें पिछले कुछ सालों में इस और कोर्स लेकर आएगी मुझे लगता है कि संक्या काभी बढ़ जाए बट आप यह कहना चाहूं या मैं कोई डियोग्राफी करूं या अलग संस्कित करूं यह फिलाल है सोल की पास नहीं है उनर्स के विसमें गिने चुनने कोर्षी जाए जाए बिया उनर्स साइकलोजी बि दूसा इसे यह Epic तो आपको दिल्ली आना पड़ेगा इग्जाम देने के लिगा है यह सचय मैं आपको बता यतगर में अर्zekमें इसके संक्याट में ही है इस अगते में में इसे इत इक सते हैं यह खुद एक कॉलेज है तो मैं इस सीज को बता जिता हूं अगर आपको एक्जाम दिल्ली आकर देने में अगर आप दूसरी स्टडी संडर भी बात कर लेते स्टडी संडर का दिल्ली में ही आपको अलॉट होगा जहां की क्लासिस लगी अब यह का होगी सब्सक्राइब घर के बाद जो इगनु फैसलिटी देता नहीं है यानि किसके अंदर लिमिटेशन आपको मिलेगी दिल्ली में इस सबसे सब्सक्राइब करना है तो निज्ली आपको मिलेगा है दूसी के मैं वह दे रहा था कुछ बचों के कमेंट आदेगी उनके ब्रादर शिस्तर ने पढ़ाई की होगी उनको क्या सब्सक्राइब्स सब्सक्राइब मिलें । मैं आपको चीज बता रहा हूं अ कैसा होता क्या है देखिए एक्षिली एक्षिल के अंदर पिछले कुछ सालों से काफी इंप्रूमेंट होई है कभी तो इनका सलीबस बदल जाता है ठीक है अभी अनुवल मोड हम पढ़ते हुआ रहे था तो हो जा उन्नी स्था अब हो आगा सी वी सी आया पूरा खतम कर दिय जा गया अब कोई चीज बनेगी छपेगी तो उसे टाइम तो लगता है अब देली तो होगी अब उसमें आप यह कहो कि मुझे स्टडी मेटियल टाइम से नहीं मिला जी है अगर मान लीजिए आप कोई नया कोर्स आया है उससे इंट्रेड्यूस किया जा रहा है तो उसका स इस एड़ांटिज रखते हो बड़ा भी मजबूरी समझ सकते हो चीज की ठीक है अगर मैं यह कहूं कि सर स्टडी मोडिल इसमें टाइम से नहीं मिलता रेजल इसमें टाइम से नहीं आता क्या सच्चा ही थे कि रेजल टाइम से आना ना आना यह एक्जामियसन ब्रांच की सबसे बड़ी बात है सबसे बच्चे है रेगुलर में अकेले सतर हजार बच्चे आगे जा रहा है और मैं यह कहना चाहूंगा आप से कि अगर आप चाहते हो कि दिल्ली बिशुदारी से पढ़ना तो एक सबसे बड़ी चीज अभी मुझे लगती है इनके स्टाप यह कि इनका हेल्प लाइन और नंबर है वह अभी थोड़ा इसमें इंप्रूमेंट की जरूरत है क्यों क्योंकि रीजन यह है कि अभी इसके लिए काम कर रहा है तो यह पर उसको इंप्रूमेंट करने की बात की जा रही है तो मुझे लगता है वह चीज़ा एडवांटेज में बदल जाएगी आने होले कुछ तैम होगा तो यह चीज नहीं है कि ऐसा नहीं है वह नहीं है क्लास की बात की जाए एस वह पहले रिवीजन नहीं देता था इनकी जो है पहले भी देखें ओपन कॉलिज की क्या ही मैं क्लास बोलूँ पड़िए काउंगा कि यह ठीक है इसको सुधू हो मैंने रियालाइज करें इसके अंदर स्टूटेंट के कमेंट सर वह प्राच्मिक्ता गीवाट प्राच्मिक्ता मतलब रेगूलर वालों को आगे रखा जाता है सोल वालों को पीछ रखा जाता है इसके रियालिटी किया मैं अब को बताऊू देखे एक्शली सकता है आपको देखने को मिल सकते बट इसका मुल कर सकते है आप कर सकते हैं कि प्रक्राइब बाकी इसके दिस एडवांटेज और लोग बोलते हैं अगर आप किसी भी सिस्टम में जाओगे भीड बनके जाओगे तो यह प्रॉब्म आपको देखने को मिलेगी बर उसी के सबसे आपने आपको इंप्रूब कर रहा है ऐसी बात नहीं है तो जो जो लगता है आमने पिस साल जो एडविशन हो रहे है उनके लिए काफी फैस्टिटीज लेकर आई लेकर आए तो आसे में यह कहूंगा कि अगर आप सोच रहे हैं बिल्कुल ले लीजिए कोई दिक्कर वाली बात इसमें है नहीं बट यह समझ लेना कि दिल्ली में ही आपको आना पड़ेगा एक्जाम वालों को मिलती है तो वीडियो कैसे लेगी जरूर बताएगा और आपकी हम आपको अपडेट करते रहेंगे थोड़ा इंफोर्मेशन की इसमें कमी रहती है इसकी वज़से थोड़ा बच्चे इससे दूर रहते बड़ ऐसा नहीं है वागी हम आपको प्रवाइड करवा र झालों करवा झालों करते याईडा करते रहते हैं